अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे 10 मिनट के अंदर Anda Curry. बहुत ही मज़े का बनेगा और बनाना भी बहुत आसान है, इसे कोई भी बना सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को बनाना। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिएगा। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे कढ़ाई में 3 से 4 टेबल स्पून सरसों का तेल गरम कर लिया है। अब इसमें हम अंडे डाल करके फ्राई कर लेंगे। तो अंडे को हमने पहले ही बॉईल कर लिया था और बॉईल करने के बाद इनको हल्का सा हमने छील करके हल्का सा कट लगा लिया था या फोर्क से हल्का सा छेद कर लें। ऐसा करने से अंडे फटते नहीं हैं, यानी तलते समय ये फटेंगे नहीं, छींटे नहीं आएंगी। तो अंडे को इस तरह से हमने गोल्डन कलर का फ्राई कर लिया है और अंडा जब तक इस तरह से फ्राई ना हो तब तक Ande Curry का मज़ा नहीं आता। तो अंडे को हम फ्राई करके निकाल लेंगे किसी प्लेट में। और देखें गोल्डन कलर का ये कलर आ चुका है। अब कढ़ाई में 2 से 3 टेबल स्पून ही ऑयल बचा हुआ है। अब इसमें हम कुछ साबुत मसाले डालेंगे। तो 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा डाला है, 2 लौंग डाली है और 2 छोटी इलायची डाली है। मसालों को कुछ सेकंड्स के लिए हम फ्राई करेंगे। कुछ देर फ्राई करने के बाद इसमें हम हाफ टी स्पून ज़ीरा डालेंगे। यहाँ पे मैंने साबुत ज़ीरा डाला है, आप चाहे तो मसालों के साथ ज़ीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। तो ज़ीरा डालने के बाद हमने प्याज डाल दिया है। तो ज़ीरा पाउडर मेरे पास नहीं है इस टाइम, तो इसलिए मैंने ज़ीरा डाला है साबुत। प्याज को भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे, लाइट कलर का हम फ्राई करेंगे। और उसके बाद हमने यहाँ पे एक लार्ज साइज़ का टमाटर स्लाइस में कर लिया है। तो फटाफट इसको हमने कट कर लिया है। इस तरह से स्लाइस में कट करेंगे तो बहुत जल्दी ये गल जाते हैं। चाहे तो इसकी जगह टमाटर का पेस्ट डाल सकते हैं। टमाटर ये देखिए गल चुका है। अब इसमें हम कुछ पाउडर मसाले डालेंगे। 1 टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, 1 टीस्पून भर के धनिया पाउडर लिया है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर लिया है, 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर लिया है, 1 टीस्पून हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे ताकि मसाला हमारा जले नहीं। तो इन मसालों को डाल देंगे हम और मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, मसाले को अच्छे से साफ़ कर लेंगे और इसमें हम टेस्ट के हिसाब से इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसे हम अच्छे से भून लेंगे मसाले को। अब इसमें हम हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। मसाला अच्छे से भून चुका है। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ अंडा डाल देंगे और इसमें अपनी ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल देंगे।
ग्रेवी की थिकनेस कितनी रखनी है आप अपने हिसाब से इसमें पानी ऐड कर सकते हैं।
और यहाँ पे हमने एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डाला है। कसूरी मेथी डालने से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो इसे डालने के बाद अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और ढक करके हम इसे करीब पाँच मिनट के लिए हम मीडियम से लो फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे, यानी हल्का सा इसमें बॉयल आ जाए।
करीब पाँच से सात मिनट के लिए हमने अंडे में बॉयल लगा लिया है। तो अब Anda Curry हमारा बनके तैयार हो चुका है। अब लास्ट में इसमें हम कटी हुई हरी धनिया और एक हमने हरी मिर्च डाल दी है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब Anda Curry बनके तैयार है। तो इस तरीके से बहुत जल्दी बन जाती है Anda Curry. तो एक बार इस तरीके से बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।